नमश्कार दोस्तों गार्गी क्लासिस पर आपका स्वागत है डेट आज की साथ से तंबर 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्स्प्रस के इंपोर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिसकस करने वाले एडिटोरियल और एडिया पेच से फर्स आर्टिकल हम देखेंगे बीकमि इंडियन ग्रुप्स हैं उनके बीच में जानेंगे इस आर्टिकल को दूसरा हम मुद्दा दिखेंगे कि पाकिस्तान के सामने क्या डिलेमा अभी फसा पड़ा है काबूल को लेकर के इसके लिए दो आर्टिकल से इस दूसरे आर्टिकल से कुछ पॉइंट से हैं वह एक ए कर रहे थे कार्भी एंगलोंग रीजन ओफ असम और साथ में असम गवर्मेंट और इसमें एक यह पीस प्रोसेस है उसको फाइनलाइज किया गया है जिसमें में तो यह है कि कैसे भी करके इस वाले रीजन में कार्भी एंगलोंग वाले रीजन में इंसर्जेंशी को खतम कि जाए इसमें जो मेमरेंडम आफ सैटलमेंट जो फाइनल जो एग्रिमेंट हुआ है उसमें एक तो यह प्रोविजन किया गया है कि कार्भी एंगलोंग अटोनमस काउंसिल है उसको थोड़ी और अटोनमी दी जाएगी पहली चीज दूसरी चीज कि जो आइडेंटिटी है वह पर प्रोग्रेसिव मैनर में आगे बढ़ा जा सके जिससे क्या हो कि वहां के जो लोकल लोग हैं उनकी वेलफेर इंशोर हो सके और उनकी जो डिग्निफाइड लाइफ है वो आराम से कंटेन्यू कर पाएं इसके अलावा यह किया गया है कि कार्भी लेंग्विज जो है उस सरेंडर किया और पीस डिल को एकसेप्ट किया है तो यह बाते तो बड़ी पॉजिटिव पॉजिटिव हमें लग रही है पर सवाल यह है कि नौर्थ इस्ट के मैप को अगर हम एक बार इन डॉट्स को मिलाएं ना चाहे वो नागालेंड हो चाहे मेगाले हो चाहे मिजोरम ह अरुनाचल प्रदेश हो चाहे फिर असम की बात हो इन सारों को अगर मिलाए जाया ना तो यहां पर चोटे और बड़े बहुत सारे इंसर्जेंट ग्रुप्स ऑपरेट हो रहे हैं और इसमें जो डिमांड है नौर्थ इस्ट में वह या तो यह रहती है कि हम एक सेपरेट नेशन स्टेट बनाए जैसे कि नागलेंड ग्रेटर नागलिम करके कंट्री के डिमांड की जाती है नागलेंड में जो भी ऑपरेट हो रहे हैं ग्रुप्स ठीक है जिनमें यह रहता है कि हम कैसे भी करके जहां जहां पर भी नागा ट्राइब्स रहती हैं चाहे वह म्यामा वाले हैं, यह लगातार एक ग्रुप है, एक धड़ा है, वो तो यह चाहता है कि हम country से ही separate हो जाएं और दूसरा यह कहता है कि SM से हम separate state बन जाएं इंडियन constitution के अंदर ही, तो यह अलग-अलग demands वहाँ पर चल रही है, bigger level या फिर smaller level पर, तो सवाल यह है कि inspiration कहां से आती है, inspiration द tribal लोग हैं, और उन लोग को परिशान करना शुरू कर दिया, और North East के natural resources को exploit करना शुरू किया, तो इन tribal groups के दिमाग में आने लग गया था, कि जी, यह अंग्रेज लोग हैं, हमारे साथ में बुरा कर रहा हैं, हमें कैसे भी करके protection ले लिए हमें, खुद को defend करना है, ठीक है पर उसके बाद में कुछ ऐसे भी scenario निकल के आता है, जैसे tripura का case ले लो, वहां के जो राजा थे, उन्होंने फिर बाद में अंग्रेजों के साथ में treaty भी की थी, वो चीज़ें अगे continue होती रही, पर फिर भी यह लगातार जो demand थी ना, कि हमें separation चाहिए, इसलिए तो हमारे constitution में schedule 6th and schedule 5th added add की हुई है, कि कैसे भी करके जो local ethnic groups हैं, जो नौर्थ इस्टन रीजन में हैं या फिर जो भी tribal लोग हैं, उनकी culture को हम बिलकुल भी खतम नहीं करेंगे, पर उसके बावजूद भी वो और ज़्यादा autonomy चाहते हैं, तो ऐसे हमें insurgency normal है, नौर्थ इस्ट में अब होता क्या है, कि जो alienation है, वो बहुत जादा देखने को मिलता है, एक तरीकी से अलगावाद जिसको कि वो अपने आपको इंडिया की mainstream के साथ में connected feel नहीं करते हैं, तो इस situation में वो दूर जाने की कोशिश करते हैं, फिर वो depend किस पे करते हैं, exploitation पे और साथ में extortion पे, कै ऐसे भी करके अपनी खुद की जो काम है, उसको continue करें, खुद की relevance को बनाये रखने के लिए, वहाँ के लोगों को परिशान ना करके, जो सरकारी जो भी काम होता है न वहाँ पर, उनके against में काम करना शुरू कर देते हैं, और main जो leader है वो आपको पता ही है, NSCN IIM, ये तो न दूसरे issue जैसे कार्भी अंगलॉंग वाले ही आ गया, तो ये ethnicity, linguistic and cultural identity को बिल्कुल भी lose नहीं करना चाहते हैं, ठीक है, तो उस case में इन्होंने भी अथियार उठा लिए, और यहाँ पर भी बहुत सारी tribes रहती है कार्भी अंगलॉंग वाले region में, ब्रह्मपुत्रा plane वाले miserum, इनके अलग-अलग regions को autonomy दे रखी है, कि जी आपको यहाँ पर exclusive rights दियो हैं, बस थोड़े बहुत कुछ rights हैं, जहाँ पर government अपना खुद का role play करती है, बाकी वहाँ के जो locals हैं, वो अपने इस हाफसे regime को continue करेंगे, पर बात ही आ जाती है कि अब जो six schedule है, उसके अंदर भ schedule six के अलावा, ये ध्यान रखना आप, असम के अंदर, नौर्थ इस्ट में असम के अंदर ये कार्भी अंगलोंग region पहला होगा, दिमास हो एन कार्भी अंगलोंग, जहाँ पे fifth schedule के तहत autonomy दी जाएगी, regional issues को tackle करने के लिए, tribal community को, ठीक है, ये ज़रूर आप ध्यान रखें क्योंकि ये इसमें दिया हुआ नहीं है, ये news में था, तो central government का एक approach रहता है, नौर्थ इस्ट में insurgency को रोकने का, या जो भी internal security से related issue है उन से, तो वहाँ पर एक double barrel approach रहती है, double barrel का मतलब हो गया कि एक इस तरीके से दो approach रहती है, एक तो होता है carrot, carrot का मतलब होता है कि आप constitution के अंडर में autonomy दे दू, और दूसरी तरफ होती है आपके stick कि कहीं पर भी आगर उन autonomy को लेने के बावजूद कोई भी ethnic group है, वहाँ पर militancy को continue करता है और internal security को कहीं ना कहीं threaten करता है, तो उसको militancy को crush करने के लिए security forces का use करना, तो ये दोनों चीजें जो use की जाती है ना government के दौरा, ये more or less हर एक state में successful रही है, चाहे majorum की बात करो, त्रिपुरा की बात करो, या border area जहां पर Assam के अंदर पहले 1985 में, जो आप देख सकते हो कि बहुत सारा Assam Accord फिर finalize हुआ था, और borderland की demand भी यहाँ पर होती रहती है, तो point यहाँ पर यहाँ आ जाता है कि government की जो double standard या double-barreled approach है ना, वो sovereignty को जब-जब भी threaten करने की कोशिश की जाती है North East में insurgency groups के दोरा, तो उसको control करने के लिए use किया जाता है, कि पहले तो राजी कर दो उनको autonomy दे करके, और नहीं माने तो फिर हमारे पास में security forces है, अब देखो security forces को दिया जाता है, अफस्वा जो act है, उनको autonomy दी जाती है, उनको थोड़ी power दी जाती है, वो बात अलग है कि ये जो armed forces का जो act है, अफस्वा, इसका use बहुत गलत तरीके से भी किया जाता है कई बार, और उसके चलते कई cases भी फसे पड़ें अभी तक, पर वो ही चीज है कि double-barreled approach कही ना, कही काम करती है, अब द है, वो 1990 से चल रहा है, आप ये मान के चलो, ठीक है, तो देखो autonomy देना, funds provide करना, ये देखो इतना नहीं है कि जी बिलकुल उनको satisfy कर दे, ठीक है, sufficient consider नहीं किया जा सकता, पर ठीक है, फिर भी आप ceasefire agreements कर लेते हो, settlement कर देते हो, वो सारा हो जाता है, पर autonomy के बावजूद भी अगर वो लोग insurgency को continue करता है, militancy को continue करता है, तो वहाँ पर और भी हमें basic चीजों को समझना जरूरी है, तो देखो, insurgents को आपने, यहाँ पर कारभी अंगलों का मुद्दा है, बाकि और भी बहुत सारे मुद्दा है, जहाँ पर जो भी militants हैं या insurgents हैं, उनको आपने convince क नहाँ पर transition की इनकी बात कर दी, क्योंकि अभी तक तो North East का record क्या है, कि थोड़े दिनों के अंदर उनको जो पता पड़ता है कि जी, हमें तो autonomy और चाहिए, थोड़ी बहुता हो, और awareness आती है, तो आज का agreement हो सकता है, पांच साल बाद में खतम हो जाए, और insurgency फिर से restart हो है, तो वह वाली चीजें फसी पड़ी रहती है, तो ये internal security का मुद्धा है, आगे जलता है, नेक्स आर्टिकल है, पाकिस्तान काबूल सिंड्रॉम, देखो आर्टिकल को लिखा है, सीराजा मोहन ने, देखो तीन सेट, अभी ऐसे कुछ important तीन events होएं, त्री सेट्स आफ है, तो उसमें पीछे backing किसकी थी पाकिस्तान की, no doubt, ठीक है, इसके अलावा जो तीन important events अभी हुए है, उनमें सब सब पहला तो क्या है, कि ISI के जो चीफ है, लेफटनेंट जनरल फैज हमीद, वो पहुंच जाते हैं कहां पे काबूल में, और openly, और उनका target रहता है, कि कैसे भी करके अफगानिस्तान में नया जो रिजीम है, वहाँ पर ऐसे लोगों को install किया जा, जिससे कि पाकिस्तान का खुद का interest कंटीनियू रहे, तो ऐसे में पाकिस्तान इकलोता एक top regional diplomatic है, आप कहसे हो, मतलब पाकिस्तान की तरफ से यह जो ISI के chief गए है, यह अपने आप में first top regional diplomator जो कि पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में पहुंचे है, साथ में इसके अलावा, इरान हो, तुर्कमेनिस्तान हो, उजबेकिस्तान हो, तजिकिस्तान हो, और चाइना हो, इन कंट्रीज की एक meeting भी convene करवाई गए है, और meeting convene करवाने वाला कौन था, पाकिस्तान, त जो अफगानिस्तान में अपना interest रखते हैं, वो सारे के सारे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान कान से बातचीत कर रहे हैं, या फिर वहाँ के जो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, जो जनरल बाजवा हैं, उनके साथ में, तो overall बात क्या आगई, कि हर तर मुमेंट अभी बना हुआ है, या अनकंट्रोल्ड है, फ्रैंजीड मैनर में आगे बढ़ रहा है, तो पाकिस्तान जो है, वो जो चाहता है, उसको निगेटिव परस्पेक्टिव में तो कंटीन्यू करता है, और सक्सेस्फुल हो पाता है, बट जब पॉजिटिविटी की बात आती है, तो वहाँ पर पाकिस्तान फेल हो जाता है, इसका मतलब हो गया कि सरकारों को डी स्टेबलाइज करने में तो पाकिस्तान बहुत माहिर है, अफगानिस्तान में सरकार एक भी स्टेबल नहीं हो पाई है, पर सरकार जब स्थायत हुए की बात आ जाए, तो उसको बनने में पाकिस्तान बिलकुल भी सपोर्ट नहीं करता है और यही सबसे बड़ी समश्या है पाकिस्तान के लिए भी और यही समश्या है अफगानिस्तान के लिए भी देखो जोग्राफी ने तो हमें पता ही है कि जी पाकिस्तान की बहुत बड़ी बॉर्डर शेयर होती है ज जो acceptance हो वो है कि नहीं अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान के लिए तो वो बहुत बड़ा सवाल है इसके अलावा अफगानिस्तान के जो proxies है चाहिए वो कोई भी हो जैसे आप देख सकते हो कि great powers से उनको बहुत सारी assistance के requirement है क्या पाकिस्तान वो help दिलाने में successful हो पाएगा जैसे आज अफगानिस्तान के सामने सबसे बड़ा challenge किया है तालिबान अगर regime take over कर भी चुका है तो सबसे बड़ा challenge है finance की problem पैसा कहां से आएगा अब पैसा दिलाने के लिए पाकिस्तान वहाँ पर क्या role play कर सकता है जो खुद financial action task force की grey list में पढ़ा है है के नहीं तो ये अपने आप में पाकिस्तान की relevance को एक stable government को provide करने में अपने आप में बहुत बड़ा सवाल create करता है अब आप देखो कि world जो है वो Pakistan की तरफ जा रहा है Pakistan की तरफ focus इसलिए कर रहा है क्योंकि Pakistan एक intercede की तरह काम कर रहा है that means एक intermediates या आप कह सकतों mediation का काम कर रहा है जिसमें एक तरफ तो अफगानिस्तान का नया rule होगा और दूस्ती तरफ world community होगी पर पाकिस्तान की खुद की जो image है वो भी तो एक impact डालेगी ही ना क्योंकि पाकिस्तान में जो कोई भी activities होती हैं वो पूरे जग जाहिर हो अच्छे से हो चुकी है इसके अलाबा पाकिस्तान के लिए एक challenge बहुत बड़ा है वहां के citizens का evacuation क्योंकि अभी पाकिस्तान से बातचीत हो रही ही क्यों क्योंकि पकड़ है तालीबान के ओपर या फिर वहां पर जो भी regime change हो रहा है उसके अंदर जो भी key players है उनको install करने में पाकिस्तान बिल्कुल भी पीछे नहीं अट रहा है तो उस case में क्या हो जाता है कि जब international community अपने लोगों को वहां से निकालना चाहिए इंडिया हो इंडिया तो कहरे इतना ज्यादा इंगेज नहीं है इंडिया वहां पर तालीबान के साथ ये इंगेज करना ज्यादा पसंद कर रहा है पर हाँ फिर भी पाकिस्तान के साथ more or उट लेना जरूरी है इसके अलावा पाकिस्तान में refugee crisis भी कम नहीं होने वाला है और रही सही में terrorism के नाम के उपर पाकिस्तान के काराटिका पहले से लगा हुआ है तो पाकिस्तान एक अपने आप में one stop shop one stop solution के तौर पे अभी emerge होकर के आ रहा है तो पाकिस्तान की ability क्या है क जी अभी जो भी dynamics अभी चल रही है अफगानिस्तान में उसको कितना control कर पाती है तो सवाल ये है कि ये इतना आसान भी नहीं है कि जतना आसानी से पाकिस्तान ने वहाँ पर तालीबान regime को install किया है कि उतनी ही पकड़ पाकिस्तान के अफगानिस्तान पे बनी रहेगी ये gap ह जहां पर एक तरफ पाकिस्तान की पहुँच और दूसरी तरफ पाकिस्तान की पकड़ रीच एंड ग्रास्प दोनों के अंदर जो gap है ये impossible है कि पाकिस्तान कभी cover up भी कर पाएगा क्योंकि पिसले 50 सालों का अगर देखा जाना है track record तो उसमें पाकिस्तान इस चीज में देखो कि intelligence chief है वो गए क्यों है इसका मतलब यह नहीं है कि क्यों पाकिस्तान अपनी पकड़ को बनाने के लिए गया है या फिर यह कहें कि इंटरनेशनल चीफ वहाँ पर पहले गए मतलब पहले इंटरनेशनल intelligence chief गए है जो कि वहाँ पर अपनी कह सकते हैं अपनी setting को set करने गए हो इसके पहले CIA अमेरिका की जो intelligence agency है ठीक है central investigation agency उनके भी इसके भी लीडर डिरेक्टर विलियम बॉन्स भी गए थे और उनका target यह था कि कैसे भी करके Americans को easily evacuate किया जा सके पर यहाँ पर अफगानिस्तान के जो पाकिस्तान के जो ISI के chief है उनका जाना इसलिए है कि अब क करें और जिसमें main बात आ जाती है हकानी network कि हकानी network ने तालिबान को install करने में बड़ी help की है अफगानिस्तान में अभी और हकानी network और तालिबान जो अभी currently रिजिम चल रहा है बो दोनों के लड़ाकों को तयार करना यह दोनों operate हो रहे थे पाकिस्तान की जमीन से पिछले तालिबान अगर अपनी autonomy maintain करना शुरू कर देगा तो पाकिस्तान फिर बाद में यह सोचेगा कि जी मैंने तो मेरे मेरे पिठ्थू को वहां पर आप कह सकते हैं कि मेरे puppets को मैंने वहां पर install किया था और वो फिर बाद में हमें आखी दिखा रहे हैं तो ऐसे में हकानी network को पर representation दिलाने के point of view से यह ISI के जो chief है इनका widget होता है अब सवाल ही आ जाता है कि अफगानिस्तान में पिछले दो दशकों के अंदर जो कुछ भी हो रहा था उसमें एक तरफ तो तालिबान जो कि अपनी अपनी centuries में operate कर रहा था या फिर अपनी जो strength है उसको continue बढ़ाया चल सरकारे चल रही थी वो उसको support मिल रहा था अमेरिका का या फिर net of forces का तो overall बात क्या हो जाती है कि पाकिस्तान भी indirectly अपने stakes को बिलकुल lose नहीं कर रहा था अब बात यह है कि पाकिस्तान का क्या यह scenario अभी का है या पहले से भी है जी हाल बहुत बुरा है पहले से ही है अभी कि तालीबान के faction में भी तालीबान ने take over कर लिया है पर तालीबान भी बहुत सारे धड़ों में बहुत सारे groups में टूटा हुआ बहुत सारे factions में divided है बट वो ही है कि अब power sharing कैसे होगी उसको sustainable कैसे बनाया जाए यह अपने आप में बहुत बड़ा challenge है इसी challenge को tackle करने के पाकिस्तान में political order को stabilize करने में यह अपने आप में एक syndrome दिखाता है उलजन दिखाता है पाकिस्तान की अब यह जो stabilized government को install करने की बात हम कर रहे हैं तो इसके पीछे क्या है सबसे बड़ी बात तो यह कि पाकिस्तान खुद अपने national issues को tackle नहीं कर पा रहा है और उसके पीछे अफगानिस्तान ही है यह terrorist activities ही promote करना है religion के नाम के उपर अपनी पकड़ बनाने का ही तरीका है यह पाकिस्तान का ठ अफगानिस्तान में दाउद खान को वहां से उखाड के फैक दिया कैसे उखाडा सबसे पहले तो जो communist friend थे ना दाउद के दाउद खान के उनको इन दाउद खान और communist के बीच में एक gap ला दिया दोनों को लड़ा दिया मतलब अंदर ही अंदर आप कह सकते हो कि एक gap create कर दि जिस में main role किसका था पाकिस्तान का और सहायता किसकी ली थी इरान के शा की हो गया ये चीज़ अब फिर उसके बाद में आपको पता ही है कि communist के साथ में जब दाउद खान की relation से बिगड़ गई तो communist regime ही चल रहा था मॉस्कों में तो मॉस्कों के साथ भी relation बिगड़ गए त पहला काम तो हो गया अफगानिस्तान को destabilize करने का फिर आजाओ जी 1970 में 1970 में टाइम बीटता चला जाता है और 1979 में आपको पता है कि communist regime आ जाता है कहां पर अफगानिस्तान में और उसको destabilize करने में और सोवियत जो आर्मी थी उसको वहां से भगाने के लिए पाकिस्तान अपनी जमीन से मुझाहिद दीनों को सपोर्ट करना शुरू कर दिया जिसमें cold war के टाइम पर US ने सपोर्ट किया था तो पाकिस्तान ने अब क्या किया वहां से communist regime को भगा दिया 1989 में तो ऐसे में एकोर्स destabilization अब मुझाहिदीन थे वो पाकिस्तान को challenge करने लगे तो पाकिस्तान ने तालीबान को तयार किया और तालीबान को फिर बाद में take over करना possible हो गया 1996 में अब 1996 में तालीबान का installation हुआ चलो जी पाकिस्तान अब यूं लगा कि थोड़ा सा stability आएगी पर वो ही चीज है कि 9-11 अटेक हुआ उसमा बिन लादिन ने जो अपनी अफगानिस्तान की century से operate कर रहा था अलकाइदा का जो लीडर था और उसकी वज़े से फिर बाद में अमेरिका का intervention होता है अफगानिस्तान में और उस अमेरिकन intervention को फिर पाकिस्तान को मजबूरन सपोर्ट करना पड़ता है तो जी फिर से dest destabilization होता है फिर हम 21st century में एंटर हो जाता है और रावल पिंडी अपनी destabilization की जो policy उसको continue बनाये चला जाता है मैंने आपको previous वीडियो में बताया था रावल पिंडी का मतलब है अफगानिस्तान पाकिस्तानी आर्मी की बात कर रहे हैं और अगर हम बात करें इस्लामाबाद इतना corporate इसलिए नहीं करते हैं USA को क्योंकि उनके ओपर influence है रशिया का इधर से फिर इरान का एक option बसता है एंटर होने का इरान और रशिया की वैसे नहीं बनती क्योंकि इरान शिया community dominated country है और दूसरी तरफ साथी अरब है वो सुन्नी dominated community है अब आपको पता ही है कि सिया सुन अब कोई दूसरा option था ही नहीं अफगानिस्तान में intervene करने के लिए तो ऐसे में पाकिस्तान का support लिया USA एंटर तो हो गया पर पाकिस्तान अभी तक भी अपने पते खेलना बिल्कुल नहीं छोड़ रहा था अपनी terrorist activities को continue कर रहा था और उसी के चलते आप देख लो कि अफग लगातार अपने कोशिशे कर रहा है कि अफगानिस्तान में destabilization लाया जाए पर फिर भी पाकिस्तान के support के बिना कोई option था नहीं यह तो डॉनल्ड ट्रम्प ने openly कहा कि पाकिस्तान जो है वो है main main जो जड़ है इस पूरी problem की बोलो पाकिस्तान है उसके बाद मैं ultimately withdraw करी लिय फिर आपको पता ही है पाकिस्तान को gray list में जाना पड़ा वो सारा चीज़े हम देखी रहे हैं पिछले 4-5 सालों से अब 3 सालों से लग बग अब देखो पाकिस्तान जो है काबल की problem से एकदम familiar है काबल को destabilize करने के लिए कोई कमी नहीं छोड़ रहा है पर जो stability की बात आए तो फिर उसके अंदर पाकिस्तान बिल्कुल ही चाता ही नहीं है क्योंकि इसके पीचे वज़े क्या है कि अफगानिस्तान में अगर stability आ जाती है तो वही बात है पाकिस्तान की relevance फिर वहाँ पर खतम होती चली जाती है ठीक है और पाकिस्तानी सारे promotion को कैसा ना पुछ देने चाता है पर तालिबान के अंदर बहुत सारे ऐसे factions हैं उनमें जो internal conflict है वो बढ़ता चला जा रहा है पर सवाल ये क्या democratic countries में जिस तरीके से coalition सरकारे बनती है घटबंदन की सरकारे बनती है क्या उस तरीके से political delay जी बिलकुल भी नहीं क्योंकि तालिबान का हमें पता है वो democratic नहीं है वहाँ पर system कुछ और ही है वहाँ पर system है अपनी खुद की issues को tackle करने के लिए तो point क्या रहा है कि इतना आसान ही अफगानिस्तान में सरकार बनाना और अगर अफगानिस्तान में सरकार नहीं बनती है तो फिर सबसे बड़ी जो border share करता है अफगानिस्तान के साथ में वो country पाकिस्तान ही है पाकिस्तान को देखो इसके repercussions जेलने पड़ेंगे अब इसके अलावा बहुत सारे मुद्दैस हैं भी यह जैसे women's right अब उन अधिकारों को कौन provide करेगा इसके अलावा political crimes को अगर आप मना करो जैसे कि अभी मान लो कि अभी currently कौन amnesty का मतलब था political crimes को forgive करो माफ कर दो तो अभी जो previous government जो गई है सरफ गनी की उस सरकार ने बिल्कुल भी तालिबान को accept नहीं किया था तो उस time पर जो अफगानिस्तान की military थी ठीक है अफगानिस्तान के जो defense personnel थे उन्होंने जिस तरीके के activities perform की क्या उनके लिए उनको सजा दी जाएगी अभी त तो वहाँ पर minorities में हिंदूस भी हैं, six भी हैं इसके अलावा जो शिया community के लोग हैं वो भी है, Christians भी हैं तो overall देखा जाए तो वहाँ पर इन सारी diversified manner में रहने वाले लोगों को क्या सही से manage करना possible हो पाएगा और international concern भी यही है कि अफगानिस्तान के अंदर Taliban रिजीम भी आ ना वो खुद बहुत जादा divided है, इसके अलावा आप देख सकते हो यहाँ पर finance के हाल कितने बुरे हैं वो हमें भी पता है और international community जब तक अफगानिस्तान में तालिबान रिजीम को recognize नहीं करेगी तब तक फिर बाद में support कैसे करेगा, चलो मान लेते हैं कि पाकिस्तान ने अपनी तरफ से काम तो बहुत ही impressive किया है, पर सवाल यह ना कि अफगानिस्तान में जो कुछ भी अभी चल रहा है, उसमें क्या पाकिस्तान successful हो पाएगा, क्योंकि पैसे की shortage तो पाकिस्तान खुद फेस कर रहा है, क्या वहाँ पर अफगानिस्तान की shortage पूरी कर पाएगा, इसके अलावा अफगानिस्तान के अंदर जो कोई भी अभी entities emerge होकर क्या रही है, देखो 1973 में जब मोनार्की थी ना, उस टाइम पर अफगानिस्तान के हाल ठीक थे, पर जब से ही यह मोनार्की destabilize होई है, इसको हटा दिया गया है, तब से लेकर अब तक अफगानिस्तान मे destabilize होने में पूरा role play करता रहा है, अब बात यह है कि अभी currently अफगानिस्तान में पाकिस्तान को role जो भी play करना है, उसमें केवल और केवल एक support दिख रहा है, that is Chinese support, अब सवाल यह है कि क्या चाइना का support पाकिस्तान के लिए कोई miracle करेगा, जी political miracle बहुत rare होते हैं, बहुत कम देखने को मिलते हैं, अब चाइना भी वहाँ पर पैसा आगर invest करेगा, तो उसके पहले यह देखेगा कि कहीं तालिबान के लड़ाकों के चक्कर में मेरे सिंजियान प्रोविंस में तो कोई problem नहीं कर देंगे यह लोग, ठीक है, तो वो चीज बहुत बड़ा सवाल है, ऐस पाकिस्तान में जो कुछ भी instability उसके पीछे पाकिस्तान के लाओ और कोई रस्ता दिख भी नहीं रहा है, अब बात यह आ जाती है, कि religion के नाम पे आपने तालिबान को तयार किया, तालिबान अब बोलता आपने आपको moderately operate होते हैं के लिए, कि जी हम women rights और यह सारे जो ताल तालिबान का पहला previous regime था उस तरीके से नहीं करेंगे, क्योंकि तालिबान अगर यहां पे human rights और women rights को या बच्चों के अधिकारों के बारे में नहीं सोचेगा ना, तो उस case में फिर international community recognition नहीं देगी, तो फिर बाद में funds की shortage आएगी, तो तालिबान खुद मजबूर है यह चीज मानने के लिए, कि जी चलो ठीक है, कि हम अमारी approach में moderate रहेंगे, पर उसका देगो दूसरी तरफ, वही बात है जी, आप अपने backyard में वही साब को पाल रहे हो, तो definitely वह आपको भी खाये गई एक ने एक दिन तो काटे गई, तो उसी तरीके से पाकिस्तान ने तालिबा उस पाकिस्तान में भी देखने को मिल रहे है, और अप current regime में यही हो रहा है, ठीक है, कि जो medieval period की जो सोच थी ना, वो सोच आप पाकिस्तान में prevail कर रहे है 21st century में, तो वो तो बरबादी की तरफ चलते जाएंगे, आज time देखो, कि आप अफगानिस्तान जो की neighbor है पाकिस्त आज इंडिया दस गुना बड़ी economy है पाकिस्तान के comparison में, रावल पिंडी की जो victory है अफगानिस्तान के उपर, ये तो देखो एक तरीके से ही, वो ही है, कि आपने उपद्रव तो बहुत फैला है, नुएचंस तो बहुत जादा फैला ही है, बट result ये है, कि पाकिस्तान को इसके नुकसान बहुत सारे जेलने पड़ेंगे और पाकिस्तान इसी चीज़ को जेलता आ रहा है, और आगे भी ये ही बनता रहेगा, जब तक पाकिस्तान के अंदर ये clarity नहीं आएगी, कि जी हमें peaceful coexistence को continue करना है की नहीं, है की नहीं, आगे चलता है, नेक्स आर्टिकल व on all sides, कि किस तरीके से अभी अफगानिस्तान पे एक pressure बन रहा है, तालिबान पे pressure बनने के chances हैं, ठीक है, अभी आपको पता ही है, लीडर्शिप का तो सारा मुद्धा, अभी यहाँ पर जो points हैंना, different points, वो बड़े important है, सबसे पहला point तो ये, कि काबल में जो regime आ गया भी, उ direction pressure, पहला तो पाकिस्तान की तरफ से, security को और ये जो past के link है उनको, जो हमने previously देखा अच्छे से, दूसरा चाइना का pressure रहेगा, कि चाइना investment तो करने के लिए ready है, पर stability चाहिए, तीसरा रशिया का, रशिया भी बिलकूल पीछे नहीं, अपनी intelligence के basis पर अपनी पकड़ बना करती है, relation या फिर जो dependency है, काबूल रेजीम की in US और European Union के ओपर, वो है financial globally support देने के लिए, तो finance के तरीके से, इन में point of view से देखा जाए, तो काबूल के ओपर ये चार directional, four directional तरीके से आप देख सकते हो pressure है, अफगानिस्तान का जो system है, सारा का सारा, वो बहुत ही ज़्याद groups में divided है, एक तरफ तो तालीबान जो है, वो women right को promote करने की बात करता है, और एक faction है कि medieval ideology के ओपर हमें continue करना है, regime को, तो एक point आगया, अब बात आ जाती है, कि पाकिस्तान को हम यहाँ पर victor के तोर पे perceive तो करना है, समझ रहे हैं कि हाँ जी बहुत ही बड़ी है, और पाकिस और हो जाए तालीबान के नए regime के अंदर, पर बात ही आ जाती है, कि हकानी network को आप introduce कर रहे हो, करने की कोशिश कर रहे हो, तालीबान जो कि multiple factions का group है, उसको आपने already regime वहाँ पर continue कर दिया है, तो सबसे बड़ा सवाल तो यह कि क्या amnesty रखी जाएगी, जो आफगानिस्तान की national defense security forces है, उनको क्या आप disband करोगे, बिल्कुल खतम करोगे है, उसको continue करोगे, क्योंकि एक तरफ तालीबान अपने तालिब्स को recruit करता है, जो कि religious ideology के basis के ओपर अपनी recruitment देते हैं, कि हाजी Islamism को हमें बढ़ाना है, दूसरी तरफ A.N. जो अफगानिस्तान की security forces हैं, वो democratic principles बे काम करती है, तो यहाँ पर एक ऐसा scenario निकल के आ रहा है कि कहीं सद्दाम हुसेन की जिस तरीके से army का collapse किया गया था ना, जब इराक में attack किया था, USA ने, उसके बाद में, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल हैं पैदा होती चली जाएंगी, कि एक तरफ तो आप वहाँ के पैसे फाई करेंगे, रिजीम को continue करना चाते हो, और दूसरी वहीं पर उन लोगों को protect करने वाली जो army है या military forces है, आप कहां की, अफगानिस्तान की, उसको आप disband कर रहे हो, तो instability बनती चली जाएगी, अच्छा, फिर बात आ जाती है, कि food, fuel और power, तीन चीजों की जरूत ह होती है, country को continue करने के लिए, ठीक है, पाकिस्तान और इरान अपनी तरफ से कुछ करने की कोशिस करेंगे, पर सवाल ये है, कि आज पाकिस्तान की, खुद की हालत पतली है, हमें पता, IMF की, IMF बिलकुल भी support नहीं कर रहा है, और IMF support देने के लिए बोलता है, तो पहले बोलत है, 630 billion dollar से भी ज्यादा का हमारे foreign exchange reserve है, तो बोले इसको आप accumulate करो, पर financial action task force की grey list में है, तो पाकिस्तान क्या कर लेगा, तो पाकिस्तान के लिए situation क्या है, classic catch 22, कि हर एक चीज में उसकी खुद की defeat है, वो कोशिस तो करता है जीतने की, पर वो वहीं पर उलजा चला जाता है, वही है, दलदल में फस गया, हात मारो, जितना हात मारेगा, उतना गहराई में चला जाएगा, अब सवाल ही आ जाता है, कि पाकिस्तान के लिए एक और चिंता की बात क्या है, कि पाकिस्तान इदर है, इदर अफगानिस्तान है, इदर इंडिया है, तो इंडिया भी तो अप अब्दुल गफार खान जो की फ्रंटियर गांदी थे उनका इंडिया को हमेशा से फेवर रहा है पार्टिशन के टाइम पे उन्होंने कहाता है वो इंडिया को पार्टिशन नहीं होना चाहिए वह बातला कि मजबूरन फिर उनको करवाना पड़ा फिर क्या कर सकते हैं जब पाइनी रेड क्लिफ ड्रॉ कर दी गई थी तो पर उसके बावजूद भी अभी तक खान अब्दुल गफार खान की जो फैमिली है वो कॉलकाता में रह रही है और वो लगाता डिमांड कर रही है कि इंडिया से इंडिया की सरकार से कैसे भी करके इंटरनेशनल कम्यूनिट लेगा इंडिया एक बेलिजरेंट है बेलिजरेंट का मतलब एक तरीके से आप कर सकते हो कि हॉस्टाइल नेबर है क्योंकि पाकिस्तान हमारे लिए जब इतना अच्छा कोई रिजल्ट नहीं देता है जब भी कोई बातचीत होती है तो हम क्यों उसके साथ में अच्छा भी ये करें जब मौका मिल रहा है तो हम भी तो अपनी तरफ से पूरी कोशिशे करेंगे ना क्योंकि देखो हम पीस्फुल को एक्जिस्टेंस को इंशूर करना चाते है तो उसमें हमारे साथ में पीस्फुल को एक्जिस्टेंस नहीं चाता है तो हमें डेटरेंस क्रिएट करन पड़ेगा कि आप अपने दुश्मन के दुश्मन को दोस्त बना लो सबसे बैस्ट यह रहता है है कि नहीं अब दुश्मन का दुश्मन कौन है हमारा दुश्मन पाकिस्तान और पाकिस्तान के दुश्मन अफगानिस्तान में कौन बेटे है पस्तून्स तो पस्तून्स को आएंगी वहां से अफगानिस्तान से foreign exchange reserve अफगानिस्तान का खुद का अगर कम रहेगा तो क्या तालिबान रिजीम continue कर पाएगा United Nation की बात करो या United States की बात करो जो Treasury sanctions अगर तालिबान पे लगा दिये गए हैं तो उसकी वज़े से तालिबान का रिजीम वैसे problem में आ जाएगा अच्छा इसके अलावा पाकिस्तान के लिए और अफगानिस्तान के लिए क्या चिंता की बात है कि अगर रश्या वहां पर invest करना शुरू कर देता है तो USA Cards Act का use करके बोल देगा कि जी ना तो हम पाकिस्तान के help करेंगे ना अफगानिस्तान के help करेंगे क्योंकि आप रश्या से help करते हो रश्या से अपनी engagement करते हो कि Cards Act आपको बता ना Counter Adversary Act जिसमें इंडिया के लिए भी चिंता हुई थी जब तो अफगानिस्तान को भी फिर बाद में ब्लैक लिस्ट आ ग्रे लिस्ट में डालके रखा जाएगा तो कहां पर फिर सपोर्ट मिलेगा अफगानिस्तान को अच्छा चाइना अगर Belt and Road Initiative को अगर वहाँ पर continue करता है तो जी बात ऐसी है चाइना तब ही पैसा लगाएगा अपना जब यह लगेगा कि वहाँ पर stability आ रही है थोड़ी रिस्क ने ले सकता चाहिना अभी जो engagement है वो किवल और किवल एक पॉइंट है domestic issues को अपने को tackle करना और दूसरी चीज अफगानिस्तान में अगर रिजीम सही आता तो Belt and Road Initiative को पर बाद में expand करना पर वही चीज है पाकिस्तान खुद ग्रे लिस्ट में है विश्वास तो कर र है कि अगर हमारे आपर two front war अगर शुरू हो गया ना तो फिर इंडिया हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ेगा क्योंकि East में इंडिया है और आपको पता है कि अफगानिस्तान में जो अब इंडिया inspired लोग हैं जिसमें पस्तून में लिया हैं उनको promote अगर कर दिया तो एक त हती है तो तालीबान के spokesperson ने खुद ने statement दे दिये कि during line है वो अंग्रेजु की डाली हुई है और हम पठान community को बिल्कुल divided नहीं देखना चाहते चाहिए वो पाकिस्तान में रहते हो चाहिए अफगानिस्तान में रहते हो तो पाकिस्तान के लिए एक और सरदर्दी बहुत बड़ी है कि hard border आप create करना चाहते हो और तालीबान बिल्कुल भी accept नहीं करेगा ठीक है इसके अलावा eastern part पर आपको पताईए कि इंडिया पस्तुन सेपरेटिजम को लगातार promote करेगा पाकिस्तान के अंदर भी और अफगानिस्तान में भी तो अब तालीबान भी बहुत सो किया यह हमने बात की अब हकानी नेटवर्क का अगर वहां पर इंस्टालेशन नहीं होता है तालीबान के रिजीम के साथ में अफगानिस्तान में तो फिर पाकिस्तान को परिशान करना शुरू कर देगा यह हकानी नेटवर्क वो खुदी-खुद के लिए समश्या खड़ी इगर देगा खीक है तो ऐसे में बहुत बड़ी मुश्किलें हो रही है डिलेमा है और आपको पता ही है आईस आईस जो खुराशन प्रोविंस में अफगानिस्तान में जो अपरेट हो रहा है उसको भी पाकिस्तान ने कम सपोर्ट नहीं किया है पर बात यह है कि अगर यह लगातार चलता रहा है तो अफगानिस्तान तो डिस्टेबलाइज होई गया पर पाकिस्तान जो खुद अपने अंदर के घाओं से परिशान है वो और ज्यादा परिशान होगा और जो में जो है ना इसमें सिराजुद्दीन हकानी है वो परिशान कर सकता है तालिबान इंटर्नल इश्योस बहुत ज्यादा होने वाले हैं ठीक है ये प्राब्लम है फाकिस्तान के लिए खुद के लिए दोनों आर्टिकल्स में हमने देखा कि पाकिस्तान को विक्टर थो कॉंसेडर कर दिया पर पाकिस्तान डी-स्टेपलाइज करने में successful है stability लाने में सबसे fail country है खुद का stability नहीं आ रही अभी तक है internally कभी army take over करती है कभी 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 क्या क्या नाम religion का लिया जा रहा है सिर्फ और सिर्फ ठीक है इस discussion में इतना ही था और एक article और उस पर नजर डाल लेते हैं थोड़ी यह article reputation and harm देखो अभी क्या हो रहा है कि एक तरफ तो जहां पर freedom of speech and expression की बात करें article 19 clause 1 में जिसमें हम मीडिया की freedom को भी हम promote करते हैं हमारे constitution की basis पे तो एक तरफ तो मीडिया की promotion इसलिए चीए कि press freedom अगर मिलती है तो जो भी गड़बड हो रही है system में या जो कमिया है हमारे regime की या सरकार की तो वो कमिया उजागर की जा सके एक्सपोज की जा सके पर उसी मीडिया का अगर misuse किया जाए और कुछ मीडिया house है इस तरीके के statement दे दे कि जी हमारे यहां पर तो मतलब एक तरीके से वही बात है कि आप वो religion वाली बात पाकिस्तान जिस लाइन पर चल रहा है उस तरीके से अगर religion के नाम के उपर हम मतलब आपनी खुद के issues को या खुद के relevance बनाने की कोशिस करें तो वहां पर फिर वो reasonable restrictions वाला मुद्दा आ जाता है कि article 19 clause 2 में जो reasonable restrictions की बात की हुई है उसको हमें apply करने की नौबत आ जाती है कि जब आप foreign relations को बिगारने कोशिस करो या internal security national security या national interest को हम करो morality या public order को इनको हम अगर करना शुरू कर दो तो उस case में फिर उस तरीके के freedom of speech and expression को एक बार रोकना पड़ता है नहीं तो क्या हो जाएगा कि freedom of speech and expression का use करते हुए एक individual अपने rights को exploit कर रहा है तो दूसरी तरफ दूसरे individuals के जो rights हैं उनको breach कर देता है तो सवाल यहाँ पर क्या है कि अभी कुछ media houses जहां पर जिसमें अभी जो नाम आ रहा है that is यहाँ देखे पंच जन्य यह media house है इन्हों ने infosys को attack किया है और यह कहा कि infosys जो है वो टुकडे टुकडे गैंक को support करता है जो कि इंडिया को और ज्यादा divide करने की कोशिस कर रहा है तो बोले infosys ऐसी company जो कि 1990s के अंदर 1999 में यह nasdaq new york में लिस्ट हो चुकी थी ठीक है आप देखो कि internationally recognized company है blue chip indian company है तो उस company का इस तरीके से आप image को down करोगे तो फिर बाद में वहाँ पर investment down जाएगा और आज infosys जैसी company हमारे यहाँ पर GST का जो network है जिस पर operation होता है पुरा का पुरा GST collection का filing का वह infosys का develop किया हुआ है तो इस तरीके के सवाल उठाना और यह जो आप कहता ना कि अपने खुद के interest को अगर फुल्फिल करने के चकर में आप इस तरीके के statement देते हो तो देखो इंडिया की image पर भी यह दबा लगता है और दूसरा जो हमारी international community में recognition है हमारी companies के basis पे उसको आप धुमिल करते हो तो यह चीज़ बताई जा रही है तो देखो होना क्या चाहिए कि freedom of speech and expression तो होनी चाहिए पर उसके साथ में morality को आप ignore मत करो है कि नहीं क्योंकि